Hello everyone, welcome to lecture force, I hope you all are doing great, in this video we will talk about the biggest opportunity जो आपको इंडियन गवर्मेंट देती है, आप after 12 डिरेक्ट गवर्मेंट का हिस्सा बन सकते हो, बाहरा सरकार का हिस्सा बन सकते हो, जिसमें एर फोर्स में एर्मेन की पोस्ट के लिए रिकूर्टमेंट होता है, गुरूप X, Y के थुरू और नेवी में SSR AA exams के थुरू, आप सीधा इंडियन गवर्मेंट का हिस्सा बन सकते हो, इसको मैंने biggest opportunity इसलिए कहा, क्योंकि जब आप आगे जाओगे अपने senior से पूछो, आगे के जैसे exams हैं, जैसे SSC की बात करें, इंडिया में जो अभी सबसे, जहां पे सबसे जादा gathering है, वहाँ पे competition बहुत होता है, क्योंकि वहाँ पे discrimination भी होता है, कास्ट को लेके, ठीक है, आपका जो reservation होता है, तो इन सब fight में आपको ना पढ़ना पड़े, आप कुछ strategy, कुछ सठीक चीज़े अगर आप अच्छे से जान लेते हो, तो ये सारे ही exams first attempt में crack किये जा सकते हैं, इनमें examiner की demand कुछ high नहीं रहती है, बस कुछ सठीक चीज़े हैं, अगर उनको आप follow कर लेते हो, क्योंकि मैं ऐसे बहुत सारे बच्चों से interaction करता हूँ, जो first attempt में सारी exam निकलते हैं, group X भी निकलता है, उनका by भी निकलता है, parallelly उनका group SSR, AA निकल जाता है, even उनका MR तक clear ह होता है, तो अगर कोई ऐसा कर सकता है, तो आप क्यों नहीं, तो वीडियो की सुरुआत करने से पहले, मैं सारी ही बाते बताऊंगा कि Y group में कैसे क्या करना है, SSR के लिए क्या करना है, but before we begin, मैं एक mistake बताना चाता हूँ, जो मैंने करी थी, ठीक है, ये एक मेरा personal experience, beginning मैं ये ये मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि मैं भी केवल dedicated था group X के लिए, मैं भी group Y और AA, SSR इन सारे exams में focus नहीं करता था, मेरा एक target था, और मेरे अंदर मतलब मेरा एक opinion भी था, कि अरजुन की तरह केवल हमें मचली की आग देखनी है, तो ये एक mistake थी मेरी, कैसे मैंने realize किया आगे मैं ये आपको पहले बता दूँ, क्योंकि क्या होता है, कि पहले group X की बात कर रहा हूँ, ठीक है, group X का जो बच्चा तयारी करता है, उसको साथ साथ में group Y की तयारी इसलिए करनी चाहिए, क्योंकि English दोनों में mutual है, English की preparation आप group X के लिए भी करते हो, भाई के लिए भी करते हो, ठीक है, जिसका बेटेज होता है 20 marks, अब बात आती है रागा की, reasoning and general awareness, उसमें क्या होता है, कि reasoning एक कैसा subject है, अगर group X वाला बंदा 30 minute daily का, 30 minute अगर reasoning को देने लगेगा, और अगर उसने interest create कर लिया, कि कैसे counting figure, कैसे count करते हैं, triangle में triangle कैसे count करना है, या एक वार उसको alphabet का, जैसे उसको पता चल गया, K11 के position पर आता है, ठीक है, X24 पर आता है, ये सारे चीज़े, X का उल्टा जो होता है, वो क्या होता है, ये सारे C होता है, तो ये जब interest create हो जाएगा reasoning में, then you will see, कि मतलब, आपको effort भी नहीं लगाने पड़ रहे हैं, और साथ में आपका आगे आपको बहुत सारी possibility हो जाती है, जैसे F-CAT, जब आप इनहीं मैंसे बच्चे होते हैं, trust me, जो आगे जाके F-CAT join करते हैं, ठीक है, जो आगे जो है commission होते हैं, उन post के लिए, pilot के लिए, तो वहाँ पे इन चीज़ों का role है, तो अगर आप अभी इनको लेके चलते हो parall लली, तो आगे चलके आपको effort कम लगाने पड़ते हैं, आप किसी भी field में जाएंगे इन आपका इस group के बाद, जब SSR, AA, मतलब जब defense की preparation के बाद, आप किसी field में जब उतरेंगे, तो वहाँ पे GK का भी role होता है, और reasoning का भी होता है, तो मेरा first beginning में ही मैंने ये बात बोल battle क्यों हुआ, ना ये पूछता है कि पानिपत का battle क्यों हुआ, केवल इन exams पर ये पूछता है कि कब हुआ, हो सकता है, ये भी पूछते, rare है कि किन के बीच में हुआ, तो केवल आपको fact पे काम करना है, static चीज़े जादा आती है, ठीक है, current affairs के 2-4 question आते हैं, तो आप daily अग पता चलेगा कि हमारे surrounding में क्या हो रहा है, second thing, आप parallelly ये सारे exam करा कर सकते हो, जैसे बच्चा physics तो पढ़ता ही है, ये सोचने वाली बात है, आप physics पढ़ रहे हो, math पढ़ रहे हो, technical, तो अगर आप थोड़ा GK और reasoning भी पढ़ते रहते हो, तो आपको possibility है कि आप SSR भी निक होते हैं, सबसे उनका जो वो होता है, command वो practice भी नहीं करते हैं, और reasoning में पूरे में पूरे marks लाते हैं, तो बस एक interest की बात होती है, अभी आपको बहुत तफ लगता है, क्योंकि आपको नहीं पता है, कि I जो है 9th place पे आता है, जब आप alphabetical में इस तरह से interest create कर लोगे अपना तो फिर आपको इतने alphabet वाले जितने reasoning के 4-5 question आएगे, इतना fast करोगे, जो बच्चे करते हैं साथ, क्योंकि मैं ये बात इसलिए बोल रहा हूँ कि आप लोगों में बहुत सारे ऐसे हो, जिनका Y और X दोनों निकलते हैं, और उनका next जब session में SSR होता है, वो भी निकलता है, क्योंकि वो सब पे focus कर रहे हैं, अभी आप पढ़ रहे हैं, क्योंकि आगे जाके बहुत competition है, इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर साथ में ये हो सके तो करते रहे ना, अब बात करता हूँ strategy के बारे में, ये वीडियो मैं especially इसलिए भी बना रहा था, क्योंकि बहुत सारे बच ठीक है, जो syllabus है, according to जो आपका official website पर जो mock test दिया हुआ है, air force की, तो वो mock test की demand क्या है, उसमें मैंने आपको भी देख रहा होगा, और अगर आपको और detail में देखना है, तो आप मेरे channel पर सर्च करना, official model paper physics by airman website तो आपको मिल जाएगा, तो इसमें मैंने observe किया बहुत अच् चीजें ऐसी होगी, जो सब के लिए equal है, अगर आपके लिए high हैं, वो तो अगले बच्चे, वो इसलिए हैं कि बच्चा वहाँ पर time waste करे, ठीक है, क्योंकि cut off कितनी जा रही, अभी सारी बाते करूआ, तो आपको क्या करना है, मैं आपको बता रहू, पहले भी बता चुग मैं बता रहू, वो 70% जो basic paper आएगा, वो कहां से आएगा, मैं बता रहू, किसी की help की need नहीं आपको, क्योंकि आप 12th pass out हो, आप अपने board के, आप राजिस्थान board से हैं, तो राजिस्थान board का 12th का 11th का physics का book आता है, उन दोनों books को रखो, ठीक है, अब उसको कैसे पढ़ना सारे books के, सभी books, सभी board में, सभी books के पीछे objective दिये रहते हैं, हर chapter से 15, 15, 20, 20 objective दिये रहते हैं, तो one go में, आप सारे objective बना डालो, ठीक है, जैसे ही आप objective बना डालोगे, आपका जो confidence है, वो peak पे होगा, क्योंकि believe me, बच्चा परिसान जरूर हो रहा है, इधर भाग रहा है, मैं guide कर रहा हूँ, पिछले 5 सालों से, एर फोर्स के offline और online students को, तो मैंने ये चीज observe की है, अगर बच्चा 11th और 12th के objective सभी बना डालता है, तो उसका 50% paper हो चुका, ठीक है, तो इतना आप easily कर सकते हो, daily अगर daily 5 chapter के भी आप objective देखोगे, उनको वो करोगे, उनमें पीछे प playlist create करी है, जिसमें नाम दिया है 2021 टारगेट सबसे उपर आपको दिख रही होगी, जिसमें आपको जितने वीडियो हैं, आप क्या करोगे, ये वीडियो उनके लिए हैं, जो beginner हैं उनको भी आगे बताऊँगा, ये वीडियो उनके लिए हैं, जो 12th में सीधा जैसे कोई total internal reflection क phenomenon क्या होता है, वो उनको पता है, अब उसके questions की practice करने हैं, तो आप इस playlist में से daily आदर डालो अपनी सुबह या साम में एक वीडियो minimum देखने की, ठीक हैं, आप सुबह साम एक एक वीडियो देख सकते हो, अगर इसका जैसे एक वीडियो में लगवाग 20 questions होते हैं, सारे miscellaneous ह होते हैं, various chapters से होते हैं, तो इससे क्या होगा, कि इससे आपका बहुत आपको एक confidence आता चला जाएगा, जैसे आप प्रेक्टिस कर लोगे, उतना ही अच्छा आप वहाँ पे perform कर पाऊगे, तो बहुत सारे questions की practice आपको करनी है, आप beginner नहीं हो, एक दो attempt दे रखे हो, तो ये नई playlist बनाई है, इसमें से एक वीडियो डेली देखो, कोसिस करो, देखने की, और parallelly objective बनाते रहो, इतना more than sufficient होगा, अगर आप इतना follow कर लेते हो, क्योंकि कल मेरे पास में screenshot देखाता नहीं हो, कल मेरे टाई है, तो बहुत सारे बच्चों ने हमें भेजाया कि सर ये, आप help अगर कोई वीडियो नहीं भी डालेंगे, तो जितना content यहां पढ़ा हुआ है, वो आपको बहुत easily crack करवा सकता है, अब जो freshers है, जो नए हैं, ठीक है, जो 12th में किसी रीजन से साई सी preparation नहीं कर पाए है, तो मैं कुछ YouTube चैनल बता रहो, especially physics के लिए, ठीक है, आप जैसे जो होता है, थर्मो के question में problem हो रही है, तो simply आप YouTube पे डालो thermodynamic questions by physics वाला, या बाई अलख पांडे, तो आपको एक proper video मिलेगा, जिस video से वो आपका पूरा specific, वो आपका जो chapter होगा, वो clear हो जाएगा, chapter wise के लिए, और अगर वहां पे आपको समझ में नहीं आ रहा है, थोड़ अभी क्या है, बात आती है, मैंने आपको बताया कि जैसे आपको कहा कि साथ में बाई गुरूप की तैयारी भी करते रहो, ठीक है, तो यार मैं आपको एक clip भी हो सकता है, इस video में इंक्लूड कर दूँगा आगे, जो अनु कुमारी की है, जिन्होंने IS crack किया था, जिनकी ए अपना interview दिया, तो उन्होंने कहा, जो comment थी कि मैंने कहीं भी coaching जोईन नहीं करी, उनका जो resource था, IS के exam के लिए, सबसे बड़ा इंडिया का exam, उन्होंने केबल internet को help लेके उस exam को qualify किया, तो ये मित आप निकाल दो कि मैं कोई course अगर purchase नहीं करूँगा, तो क्या clear नहीं कर पा करता है कि क्या course बेना करीदे paper नहीं निकाला जा सकता है, यूट्यूब पे बस आपको digest करना आता हो चीजे, यूट्यूब पे इतना पढ़ा है, cds, fcat जैसे exam लोग क्रेक कर रहे हैं, घर पे बैठके गाउं में रहके, तीक है, ये digital India का जो revolution हुआ है, जब से internet आया है, आपको time to time बताता रहूँगा, आपको क्या, ठीक है, आप जैसे मानलो क्या है, कि कुछ basic चीजे हैं, जैसे history के, कुछ basic medieval, जो आपका modern history है, उससे बहुत question आते है, वाई गुरूब भी हो, चाहिए SSR हो, तो आप simply क्या किया करो, YouTube पे आप 10 मिनट का एक वीडियो देख जोदपूर, सबसे best channel है, कोई best नहीं होता है, लेकिन मेरे according बहुत अच्छा channel है, जिसमें आपको MCQ, या आप channel का नाम नहीं भी लिखोगे, केवाल इतना लिखोगे, geography MCQ, best in Hindi, तो आपको बहुत सारे वीडियो जाएगे, तो आप 2 मिनट टाइम लगाओ, आपको अच्छा select करने में, उसके बाद आप MCQ देख लो, तो ऐसे आदर डालो, कभी आपने ST के देख लिए, कभी polity के देख लिए, कभी geography के देख लिए, तो इससे क्या होगा, आप daily अगर 10-10, 20 मिनट इस तरह के MCQ करने लगोगे, तो आपका GS portion तो automatically clear हो गया, ठीक है, उसके बाद निउज के लिए, ठीक है, यह मैं एक काम करता हूँ, इस वीडियो का length बहुत बढ़ा हो रहा है, अगर ठीक है, आपको need है, क्योंकि math में, बहुत सारे बच्चे बहुत अच्छा score करते हैं, वैसे मैं आपको बहुत अच्छे channel बता सकता हूँ, YouTube पे ही जो Air Force का technical math बहुत अच्छे स तो हो सकेगा, तो मैं इनको part wise वीडियो को strategy के वीडियो बना दूगा, बस इस वीडियो को बनाने का purpose सिर्फ यह ही है, कि guys कुछ effort, कम effort में आपको success मिल सकती है, government job मिल सकती है, तो आप लोग पढ़ना start कर दो, मेहनत करना सुरू कर दो, क्योंकि यह समय अगर एक पार निकल जाएगा, तो फिर कभी लोट के बापस नहीं आएगा, ठीक है, फिर आपको regret के लावा कुछ नहीं बचेगा, तो प्लीज बढ़ना सुरू कर दो, क्योंकि कल ही मेरे टाई SSR डबलेगी, कितने घरों में, 2-3-3,000 लोगों के घरों में खुशिया पहुची है, और मतलब य इसमें इतना पावर है, कि इससे आप कुछ भी सीख सकते हो, मतलब इस स्मार्टफॉन से आप अपना स्टार्टप सुरू कर सकते हो, बस कमी होती है, तो एक प्रॉपर गाइडेंस की, और एक सटीक रड़नीती की, तो आप लोग खड़े हो जाओ, और महनत करने लगो, ठी अपने पापा को सेलिट करूँगा, तो मेरे पापा की आखों में जो फिलिंग होंगी, बस उसको इमेजिन कर लिया करो, और जब भी पढ़ने में मनना लगा करें, तो गाइस पढ़ते रहो, मैं हमेशा आपके साथ हूँ, और मैंने ये प्लेरिश तो बना ही दी है, अभी आप मेरा जो वीडियो आएगा, जैसे ग्रेविटेशन के दो वीडियो हो चुके है, थार्ड वीडियो में भी कुछ कुछन देगें करा दूँगा, मैं फिजिक्स की गारेंटी ले रहा हूँ, हर चैप्टर से तीस तीस ऐसे कुछन करा दूँगा, जो आपके लिए राम तो अगर आप पढ़ते हो, आप मेहनत कर रहे हो तो यह कभी बेश नहीं जाएगी, किसी ना किसी डारेक्शन में इसका आपको जरूर मिलेगा, तो जितना ज्यादा हो सके आप पढ़ाई करो,